वेलकम बेक टो मैं चैनल और आज मैं आपके लिए लाई हूँ फैट कटिंग ड्रिंक जो के बहुत ही जबर्दस और मिरिकल करती है हमारे वेट लॉस में और मैं इसको पर्सनली भी यूज़ कर रही हूँ काफी मन से तो मुझे बहुत जादा अच्छे इसने रिजर्ड दिय हैं तो यह मैं आपको आज सिर्काओंगी बनाना और इसमें जो जो चीजें स्तामाल होती है सबसे पहले मैं उनकी Jasmine आपको बताऊंगी कि कि इसमें जो चीजें हमें चाहिए हमें चाहिएな हमने के दालचीनी का पॉडर इस टियक नहीं चाहिए हमें उसके इलावा हमें चाहिए मेती दाना जिसको फ्यूनर ग्रीक सीड भी कहा जाता है और उसके इलावा हमें चाहिए वीरा यानि क्यूमिन सीड इन तीनों के बैनेफिट्स मैं आपको बताऊंगी और I am sure जब आप इनके बैनेफिट्स सुनेंगे तो आपका फुद दिल चाहेगा कि आप इसको ब बेट नहीं जा रहा है स्टक हो गया है तो आप इसको जरूर स्टमाल करें यह आपको बहुत ही जबर्दस जिदर्ड देने वाली है तो सबते पहले हम देख लेते हैं कि जो हमारी सिनिमम है उसमें क्या-क्या बैनेफिट्स होते हैं as overall for our health और weight loss के लिए तो चले आए सबते जो सिनिमम होता है उसके अंदर बहुत ही जादा beneficial होता है हमाई weight loss में नहीं बलके overall health के लिए जैपनीज स्टेटी आई थी I think 2012 में के यह हमारे blood pressure को बहुत जादा लो करता है उसके इलावा insulin का जो function होता है उसको बहुत जादा इंप्रूव करता है इसके अंदर यह जो होता है anti-bacterial होता है anti-oxidant होता है उसके इलावा जितनी भी आपके body में bloating हो रही होती है उसको कम करता है blood pressure को low करता है और अगर आप इसके अंदर जो है वो magnesium होता है iron होता है calcium होता है तो यह overall health के लिए भी बहुत अच्छा होता है और weight loss के लिए यह इसलिए अच्छा होता है कि यह हमारे metabolism को boost करता है यानि जितनी calories हम intake करते हैं यह उसको बहुत जल्दी burn कर देता है तो इसलिए इसको बहुत अच्छा माना जाता है weight loss में और number two है जी हमारा funeral greek seed यानि के मेथी दाना मेथी दाने के भी फवाइद बहुत ही बेतहाशा है बहुत ही जबरदस है इसके अं appetite यानि के बारबा भूप नहीं लगती जिससे उसके इलावा जी इसके यह भी हमाई bloating को खतम करता है metabolism को boost करता है तो इसलिए अगर आप weight loss कर रहे हैं तो यह दोनों ingredient आपकी life में जरूर होने चाहिए एजर ड्रिंग हो या आप इसको खाने में इस्तमाल करें तो इसके इलावा नमबर थर्ट पे आता है जी जी जीरा यानि क्यूमन सीट सब जानते हैं कि जीरा हमारे हर खाने पाकिस्टान हो या इंडिया हो सब खानों में जरूर डलता है तो इसके फवाइद जो है वो को बूस्ट करता है उसके इलावा ब्लोटिंग को रोकता है उसके इलावा जी इसके अंदर बे तहाशा फवाइद होते हैं जिससे आपके जो है ये बीपी को शूट नहीं होने देता शुगर का लेविल जो है वो कम रखता है इंसुलीन रिजिस्टेंस आपकी बॉडी में नहीं होने देता तो ये जी इनके फवाइद हैं और इसके साथ-साथ ये जो ड्रिंग मैं आपको बनाना सिका रही हूँ इसके अंदर हम एड़ करेंगे ग्रीन टी ग्रीन टी सब जानते हैं जी एंटी ऑक्सिडेंट होती है और मेटाबॉलिजम को बूस्ट करती है तो अच्छे जी जाते हैं तो चले आए देखते हैं ये ड्रिंक कैसे बनानी है एक कफ हमें चाहिएए पानी सभ्क चाहिएं और एक हमें ग्रीम टी का साशय चाहिए अब हम जी तब से पहले अपना पानी कर लेंगे बॉयल्ड तक्रीम हम इसको नीम गरम हो गया है इसके अंदर हम यह तीनों इंग्रेडियन एड़ कर देंगे और इसके बाद इसको थोड़ा सा हम कर लेंगे स्टेयर स्टेयर करने के बाद हम इसको तक्रीमन पांस से दस मिनट के लिए बॉयल्ड आने देंगे और इसको जरूर इसनामाल करें और अपनी डेली लाइफ का हिस्सा बनाए ताके आपका वेट भी जल्दी से लूज हो जाए और ये जी अच्छा ता आगया है बॉयल्ड और मेथी दाने के जो दाने है वो थोड़े से हो जाते हैं बड़े अब हम अपना कर देंगे फ्लीम आफ और इसको हम चाल लेंगे ये जी हमाई रबरस की ड्रिंग बिल्कुल हो गई है तयार और ये इतनी जटपड बन जाती है कि आप अराम से इसको कंज्यूम कर सकते हैं और आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी इसको एक कप में मैं निकाल रही हूँ और अब इसके अंदर मैं डिप कर दूँगी ग्रीन टी का साशे ग्रीन टी बैक जो है वो मैंने इसमें इस एड़ कर दिया है और अब ये रेड़ी है इसको जबूर स्तमाल करिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको कैसी लगी और इसका टेज भी इतना मज़े का होता है कि आप अराम से इसको पीलेंगे और जो लोग ग्रीन टी नहीं इसको आप दिन में आपको प्रिफर करूंगी कि आप जरूर लें और फिर मुझे शेयर कीजिएगा कि आपको इसके रिजल्ट कैसे मिलें और मुझे जबू बताईगा कि आपकर वेट कितना कम हुआ इंशाला मिलूंगी नेक्स रेसिपी के साथ और नेक्स वीडियो के आपको भी हेल्प करें और मुझे भी हेल्प करें अपना रखियेगा बहुत ख्याल मुझे और मेरी फैमली को रखियेगा दुआओं में आद अल्ला हाफिब